नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में एजुकेशन सेक्टर के अंदर टेक्नोलॉजी का जो इन्वॉल्वमेंट हुआ है उससे कितना ज़्यादा फ़ायदा है और कितने ज़्यादा इसके नुकसान है। यानी कि एक आपने बहस भी सुनी होगी, अरे ऑनलाइन स्टडी बेटर है ऑफलाइन से। कई लोग ऑफलाइन को काफ़ी अच्छा बताते हैं और कई लोग ऑनलाइन को अच्छा बता देते हैं। सबके अपने अपने बेनिफिट के अकॉर्डिंग वो उनके बारे में बात करते हैं। खैर, यहाँ पर मैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात नहीं करने वाला हूँ कि आप सोचें कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे, नहीं। यहाँ पर ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात होगी, चाहे वो क्लास सिक्स, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ के बच्चे जो हैं वो, टेंथ के बच्चे जो हैं वो घर पे बैठ के एक ऑनलाइन स्टडी करते हैं, या फिर वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं या ऑफलाइन स्टडी कर रहे हैं, तो इससे फ़ायदा क्या है और इसके नुकसान क्या है, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। तो देखिए, पिछले कुछ बीते सालों के अंदर, या मैं बात करूं कि कोविड-19 खासकर इसी दौरान के अंदर हमारे देश में एडटेक, एडटेक बोले तो एजुकेशन और टेक्नोलॉजी की जो एक इंडस्ट्री का जो विकास हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा एक सराहनीय हम कह सकते हैं, या फिर कहीं कि बहुत ज़्यादा तेज़ी से विकास भी हुआ है। शिक्षा का एक जो हमने आज तक एक रूप देखा था, वन-साइज़-फिट्स-ऑल, एक जो एक पारंपरिक यानी कन्वेंशनल मॉडल चला करता था एजुकेशन का। इसका क्या मतलब होता है? देखिए, वन-साइज़-फिट्स-ऑल का मतलब होता है एक टीचर आपके सामने है और जो वहां पर एडमिशन लेने के लिए जो बच्चा गया है वो उसी टीचर से उसको पढ़ना पड़ता है, उसके पास और कोई चारा नहीं होता है। तो एक वन-साइज़-फिट्स-ऑल एक पारंपरिक एजुकेशन सिस्टम हमारे सामने बन के आता है। जो हमारे सामने जो पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए ये जो एक चीज़ हमारे सामने है वो हमेशा प्रॉब्लम ही रही है। हालांकि एडटेक ने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा एक अनुकूल कर दिया है, बहुत ज़्यादा एक इजी वे कर दिया है पेरेंट्स के लिए, टीचर्स के जो कहेंगे कि जो बच्चे हैं उनके लिए। अब किसी बच्चे को किसी टीचर का अगर समझ नहीं आता है तो वो किसी दूसरे टीचर पे शिफ्ट हो सकता है। एक interactive learning जो है वो इससे आ गई है। आपने देखा हो interactive learning का। अभी फॉर एग्जांपल मैंने आपके सामने एक इमेज लगा रखी है, ये आपके सामने एक कलर, रेड कलर का एक पेन आपके सामने चल रहा है। अब मैं चाहूँ तो इसका कलर बदलूँ तो थोड़ा बहुत कलर चेंज कर दिया, फिर मैं ग्राफिक का यूज़ करूँ आप लोगों को वो चीज़ समझाने के लिए। तो ये सब चीज़ें जो वो इंटरेक्टिव बनाती हैं बच्चों के लिए। लेकिन भारत में अभी भी चार में से केवल एक छात्र तक, एक छात्र के लिए ही digital learning तक पहुंच हो पाई है। हालांकि virtual learning के लिए जो एडटेक जो समाधान में उनके अंदर वृद्धि हो भी रही है, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ पर लाखों परिवारों तक ये जो पहुंच है, ये digital learning है, वो अभी भी बाहर बनी हुई है।
इसके अलावा भारत में एडटेक का क्या महत्व है, देखिए सबसे पहले जो इसके फायदे हैं वो हम उनके बारे में बात कर लेते हैं। Interactive and innovative learning, देखिए लर्निंग जो है वो ऑनलाइन के थ्रू जो लेक्चर हैं वो मल्टीमीडिया ग्राफिक हो गया, interactive एलिमेंट्स हमने यूज़ कर लिए, या फिर और भी हमने कुछ एक ऐसी मेथड यूज़ कर ली जिससे स्टडी जो है वो इंगेजिंग हो जाती है, बच्चा जो उसको अच्छे से समझ पाता है। हमने विजुअल अप्रोच अपना ली, यानी अब उसको कोई मैथमेटिक की चीज़ उसको समझानी थी तो हमने वो डायग्राम के थ्रू बहुत अच्छा सा बना के या फिर उस चीज़ को हम ऑलरेडी लेकर आए हैं तो उससे वो चीज़ समझा कर उस बच्चे को वो अच्छे से समझ में आ जाती है। और भारत में एडटेक को जिस तरीके से डेवलपमेंट हुआ है, ये जो हमारे देश में उद्यमी है, जो एंटरप्रेन्योर्स जिनको हम कहते हैं, उनकी उपस्थिति और ज़्यादा तेज हुआ। अब इन्होंने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट देखी, इन्होंने देखा कि भारत के अंदर जिस तरीके से हम देखते हैं कि मल्टीकल्चरल है, डाइवर्सिटी है, अलग-अलग लैंग्वेज यूज होती है, तो उन्होंने इसको एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर देखा और लोगों को उनकी भाषा के अंदर, उनकी सहूलियत के अंदर चीज़ें उपलब्ध करानी स्टार्ट कर दी। एक साथ में हमारे यहाँ पर ऑन डिमांड लर्निंग की जैसे नीड हुई है। देखिए जो छात्र पारंपरिक स्कूल प्रणाली है, जैसे कि रिजिड रिजिड जो हमारे सामने आता है स्कूल सिस्टम होता है, उसमें जो टाइम टेबल होता है वो उसके अंदर अपने आप को कभी-कभी फिट नहीं पाता है। तो ऐसे लोगों के लिए या फिर ऐसे विद्यार्थियों के लिए, या खासकर अगर मैं बात करूँ कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं, वो जॉब भी करते हैं, तो अपनी उस तैयारी को और जॉब को, मतलब कि जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने के साथ साथ उस जॉब को कभी-कभी वो हैंडल नहीं कर पाते, लेकिन ऑन डिमांड लर्निंग के कारण क्या हुआ, वो उस चीज़ को करने में सक्षम हो पाए हैं। कैसे हो पाए? देखिए भाई, कोई बच्चा काम कर रहा है, कोई विद्यार्थी काम कर रहा है, या फिर कोई जो एडल्ट है वो काम कर रहा है, तो उसको लगता है कि यार मुझे मेरे पढ़ने का जो टाइम टेबल है या फिर जो मैं क्लास लगाना चाहता हूँ, एक, एक पर्टिकुलर टाइम ऐसा निकालता है कि भैया इस वक्त मैं खाली होता हूँ, तो वो उसके सामने, उसके सामने जो टाइम है वो उसके सामने ईजी हो गया है। भाई वो एक ओवरलैप ना हो पाए उसके काम और उसके पढ़ने के बीच में, तो इससे जो है वो ऑन डिमांड जो है वो कहेंगे कि मैं इस टाइम के ऊपर उपलब्ध हूँ, मुझे इस टाइम पे आप जो है वो क्लास प्रोवाइड करवा दीजिए। तो उससे वो क्या हो गया, कहीं भी, भी जहां पर भी किसी भी माध्यम में अपनी सामग्री प्राप्त कर सकता है अध्ययन के, तो इससे काफी ज्यादा फायदा भी हो रहा है। शिक्षकों की उपलब्धता, देखिए पहले क्या था, एक जो टीचर था मैक्सिमम हंड्रेड जो स्टूडेंट है उन्हीं का बैच संभाल पाता था। हंड्रेड भी बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, आप एक क्लास के अंदर हंड्रेड स्टूडेंट बिठा के देख लीजिए, बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है। अब आप बोलेंगे कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक क्लास में बहुत ज़्यादा लोग बच्चे बैठते हैं, अरे वो आप प्रोजेक्टर लगा लगा के उनको बिठाते हो, मतलब एक क्लास में यहाँ बिठा दिए, फिर यहाँ पर एक प्रोजेक्टर लगा दिया, फिर दूसरी क्लास आपने लगा ली, फिर यहाँ पर प्रोजेक्टर लगा दिया, तो वैसे पढ़ रहे होते हैं। एक टाइम में तो उस स्टूडेंट, उस टीचर के सामने कितने स्टूडेंट्स उपलब्ध हो पाएंगे, तो वो चीज़ देखें। लेकिन एडटेक के कारण क्या हुआ, एक बड़ी संख्या के अंदर बच्चे जो हैं वो कनेक्ट हो पाते हैं टीचर से। अब देख लीजिए ऑनलाइन टीचिंग, अगर मैं फॉर एग्जांपल लूँ अनअकैडमी, अनअकैडमी के जो एक जो ऑनलाइन एजुकेशन जब चल रही होती है तो एक लाइव क्लास जब चलती है तो कितने बच्चे जो हैं वहाँ पर बैठकर उस चीज़ को ग्रहण कर रहे होते हैं, जो एजुकेशन है उसको ले रहे होते हैं। एक यहाँ पर पर्सनलाइज एवोल्यूशन हो गया है। पर्सनलाइज एवोल्यूशन का मतलब ये है कि जो एक बच्चा है उसका लर्निंग पैटर्न उस चीज़ को वो समझते हुए उसको लगता है कि यार मैं मुझे कोई चीज़ कम समझ में आ रही है या फिर मेरी जो लर्निंग है उसकी स्पीड कम है, जिसके कारण क्या है कि वो एक्स्ट्रा हेल्प भी ले सकता है, उसे उचित मार्गदर्शन भी प्राप्त हो जाता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। एक आयु बाधा जो थी कभी उसमें बैरियर आते थे वो अब दूर हो गए हैं। देखिए ऑनलाइन कार्यक्रम के होता है ना कि यार मैं इतनी एज हो गई है, मैं वहाँ पर जाऊँगा तो कैसा लगेगा, या फिर मेरे पास जो फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ज़्यादा है, मुझे वो संभालनी है, तो मैं अपनी एजुकेशन अभी कंटिन्यू नहीं कर सकता हूँ। लेकिन ऑनलाइन एजुकेशन के कारण अब क्या हो गया है, एडटेक के कारण क्या हो गया है कि वो अपनी उस अपनी जो एज है उसको साइड में रखते हुए अपनी जो जो प्रतिबद्धताएं हैं, मतलब कि उसको अपने परिवार के प्रति जो भी जो भी उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको निभाते हुए उसके साथ साथ जो है वो लर्निंग कर सकता है बिना उसकी रुकावट के। समान अवसर और पे वॉल की कमी, अभी आप देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे लगी और बहुत फ़ायदेमंद एक चीज़ लगी। भारत के अंदर जैसे एडटेक का जो इंडस्ट्री है उसने धीरे धीरे अमीर और गरीब के बीच में जो हाई एजुकेशन क्वालिटी है उसको कम कर दिया है। भारत के किसी भी जो बैकग्राउंड से आने वाले जो विद्यार्थी हैं उनकी सफलताओं के लिए समान अवसर प्राप्त कर दिए हैं। एडटेक के कारण आप देखिए कितनी ज़्यादा एक कॉस्ट इफेक्टिव चीज़ है। जो प्रीमियम जो टीचर्स हैं और जो स्टूडेंट्स हैं जो बहुत लोग बैकग्राउंड से आते हैं जिनके पास इतना पैसा नहीं है, लेकिन इस पे वॉल के कारण उन्होंने पैसे कम कर दिए हैं, पैसे पे करने के कारण जो प्रीमियम शिक्षक है उन तक उनकी पहुंच हो गई है। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है हमारे सामने। आप देख लीजिए ऑनलाइन के कारण क्या है कि जो भी एक आप कोई भी कोर्स अवेलेबल मतलब कि कोर्स परचेज करते हैं तो उसकी कितनी ज़्यादा एक आप डिमांड वो देखिए जो उसका कॉस्ट है वो कितनी ज़्यादा कम है। अब कम किसके कारण हो गए? ऑब्वियसली भारत के अंदर जो कंपटीशन बढ़ रहा है उसके कारण भी हो गए, और लोगों को काफ़ी ज़्यादा अपनी तरफ लेकर भी आना है, बच्चों को यानी काफ़ी तरह अपनी लेकर भी आना है, तो इससे कॉस्ट को वो और ज़्यादा कम कर रहे हैं। और डेफिनेटली जो ऑनलाइन सेक्टर है उसमें कॉस्ट कम लगती ही है ऑफलाइन के कंपैरिजन में। अब यहाँ पर कुछ चुनौतियों के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर चुनौतियों में आता है limited practical attachment of learning. देखिए सब्जेक्ट जैसे कि साइंस हो गया, टेक्नोलॉजी हो गई, जहाँ पर हैंड ऑन लेबोरेटरी के सेशन हो गए, इन सब चीज़ों की जरूरत पड़ती है, फील्ड ट्रिप की जरूरत पड़ती है, जो कॉम्प्लीमेंट होता है थ्योरेटिकल के लिए। तो ये सबसे बड़ी बाधा निकल कर आती है लर्निंग, जो ऑनलाइन लर्निंग होते है वहाँ पर आप ये सब चीज़ें थोड़ा ना कर सकते हो। आपके सामने एक स्क्रीन रखी हुई है, बस आप उसी को देख रहे हो, वो चीज़ें वहाँ हो रही हैं। वहां पर वो इंसान टेक्नोलॉजी को यूज कर पा रहा है, लेकिन या फिर टेक्नोलॉजी का यूज करते वहां पर कोई एक्सपेरिमेंट आपके सामने कर दिया, लेकिन आप उस एक्सपेरिमेंट को सही से तब समझ पाओगे ना जब वहां पर मौजूद होगे, फील्ड ट्रिप कर पाओगे, वो एक कॉम्प्लीमेंट होगा आपको उस थ्योरेटिकल के लिए। यहाँ पर limited social skill attachment enhancement, देखिए ये फिर भी मैं कह सकता हूँ कि हाँ बच्चा इसको जैसे तैसे घर पे भी करने की या किसी लैब में भी जाकर फिर भी कैसे तैसे इसको करने की कोशिश करता है, या फिर इतना ज़्यादा उसके अंदर बाधा नहीं आती है।
सबसे ज़्यादा बड़ी बाधा आती है उसके सामने लिमिटेड सोशल स्किल एनहेंसमेंट। देखिए, आप ऑनलाइन एजुकेशन ले रहे हैं, आप एक स्क्रीन के सामने बस बैठे हुए हैं। देखिए, बच्चे का एक होलिस्टिक डेवलपमेंट कब होता है? जब बच्चा स्कूल में जाता है, अपने जो आसपास जो वहाँ के जो बच्चे हैं उनसे जो मिलता है, उससे उसके अंदर एक स्पोर्ट्समैनशिप होगी, उसकी सोशल स्किल होगी, उसमें डेवलपमेंट होता है। अब ये धीरे धीरे होता है। अब बच्चा सामने ही स्कूल स्कूल नहीं जा रहा है, अपने दोस्तों से नहीं मिल रहा है, तो उसके अंदर एक होलिस्टिक डेवलपमेंट होनी चाहिए थी, वो नहीं होगी। अब इससे क्या है कि आने वाले टाइम में वो अपनी प्रोफेशनल है, जो वो पर्सनल लाइफ है, उसके अंदर एक अंडर परफॉर्म करने लग जाता है, उसको वहां पर डर लगने लग जाता है। तो ऑब्वियसली इससे फर्क पड़ता भी बहुत ज़्यादा है। डिजिटल अवसंरचना की कमी, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है हमारे देश के अंदर डिजिटल के लिए। देखिए, भारत एक ऑब्वियसली व्यापक भौगोलिक, जैसे हम देखते हैं कि ज्योग्राफिकल कल्चरल डाइवर्सिटी है, इसके साथ साथ हमारे देश में एक सोशियो इकोनॉमिक डिवाइड भी है, यानी सामाजिक आर्थिक विभाजन भी है, जिसके कारण क्या है कि जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की जो सुविधाएं हैं वो सब तक एक तरीके तक नहीं पहुंच पा रही है। मैं बात करता हूं कि बिजली आपूर्ति हो गई खराब, यानी वीक, और एक इंटरनेट की कनेक्टिविटी वहां पर नहीं है। इन सब चीज को देखते हुए ऑनलाइन सेक्टर जो है इसको पूरे हर एक के लिए उपलब्ध कराना ये सबसे बड़ी चुनौती है। लैंगिक असमानता में वृद्धि होना, ये क्या है? देखिए, ऑनलाइन शिक्षा से व्यापक जो लैंगिक असमानता है उसमें स्थिति उत्पन्न हो सकती है। ये कैसे हो सकती है? बिहार के स्कूल के स्कूल सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों से सात सौ तैंतीस सेवन हंड्रेड थर्टी थ्री छात्रों से एक सर्वेक्षण करवाया गया, एक सर्वे किया गया। उस सर्वेक्षण में पाया गया कि 36% जो मेल स्टूडेंट हैं और थर्टी, ट्वेंटी एट परसेंट जो फीमेल स्टूडेंट हैं, यहाँ पर पाया गया कि सिर्फ 36 मेल स्टूडेंट के पास स्मार्टफोन है, लेकिन उसके विपरीत 28% जो बालिकाएं हैं उनके घर पे स्मार्टफोन मौजूद हैं। अब यहाँ पर जो आप देखते हो कि जो लड़कियां हैं वो घर का काम भी करती हैं, जिसके कारण क्या है कि वो अब उनके सामने क्लास लगानी है और उसी वक्त घर का काम आ जाता है, तो वो वहाँ पर उस चीज़ को मैनेज नहीं कर पाती हैं और ऑब्वियसली जो जो बच्चियां हैं उनकी पढ़ाई में इफेक्ट पड़ता ही पड़ता है। अब व्यावसायिक कदाचार यानी बिजनेस मैल प्रैक्टिस। देखिए, डिजिटल शिक्षा के बढ़ते बाजार के कारण एडटेक कंपनियां जो हैं वो जो उपभोक्ता हैं, जो कस्टमर हैं, जो हम जैसे कस्टमर हैं या फिर कि आपको किसी को, को आपको कोई कोर्स लेना है तो आप एक कस्टमर हो गए, तो यहाँ पर जो जितनी भी ऑनलाइन सेक्टर के अंदर काम करने वाली एडटेक कंपनी है वो मेल प्रैक्टिस करती है। मेल प्रैक्टिस के कारण जैसे हाल ही में जो उन्होंने एक भ्रामक विज्ञापन यानी कि मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट की है, उन एक अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस उन्होंने की है। फॉर एग्जाम्पल, उन्होंने स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने बताया है कि एडटेक कंपनियां क्या है, निःशुल्क सेवाएं देने की आड़ में, मतलब कि फ्री आपको एजुकेशन देंगे, तो वो उनसे इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर के ऊपर साइन करवा लेती हैं और फिर एक ऑटो डेबिट सुविधा को भी एक्टिवेट कर रही हैं।
ये, ये क्या होती है भाई, आपसे ऑनलाइन ट्रांसफ़र करवा लेंगे और साथ ही साथ उसमें आपके सामने ऑटो डेबिट सुविधाएं, जैसे कि आपने कोई लोन ले रखा है, लोन लेने के आप हर महीने ईएमआई भरने तो नहीं जाते हो ना, आपके बैंक में से हर महीने ईएमआई एक डेट के ऊपर कट जाती है, तो वहां पर जो कट रही जो एजु जो फीस है वो एक ऑटो ट्रांस ऑटो डेबिट सुविधा उसको कहते हैं। तो ये जो है वो काफ़ी सारी कंपनियां ये करवा लेती हैं। अब जो परिवार हैं जिनको इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, अब हर महीने से उनके बैंक अकाउंट में से रुपए कट रहे हैं, एक मेल प्रैक्टिस उनके द्वारा ये की जा रही है। दूसरा यहाँ पर एडुकेटर लर्निंग एडेप्टेबिलिटी कंसर्न, देखिए हम हर जो टीचर है उससे ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि यहाँ पर ये टीचर जो है वो ऑनलाइन के ऊपर तुरंत आकर सभी बच्चों को ऑनलाइन एजुकेशन देने लग जाएगा। वो वहाँ पर उस चीज़ के लिए अडेप्ट, मतलब कि उस चीज़ के लिए वो अभी आ, कहेंगे कि तैयार नहीं है। सेम चीज़ मैं कह सकता हूँ कि स्टूडेंट है उसको अपग्रेड होने में अभी टाइम लगेगा, तो स्टूडेंट से हम ये उम्मीद नहीं कर सकते कि भैया जाए वो सीधा अब ऑफलाइन को छोड़े और ऑनलाइन के ऊपर जाके सारी शिक्षा वहां पर ग्रहण करने लग जाए, ऐसा भी नहीं कर सकते हम। भारत में हाल ही में अपनाए गए जो जमीनी स्तर पर इनोवेटिव एडटेक कार्यक्रम के असम के द्वारा एक ऑनलाइन करियर गाइडलाइंस पोर्टल जो क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्व और हायर एजुकेशन के लिए चलाया जा रहा है। झारखंड के द्वारा डीजी सेट जो है वो जो एक पेरेंट हो गए, शिक्ष जो टीचर हो गए और स्टूडेंट हो गए, उनके बीच में जो रिलेशन है उसको और ज़्यादा मजबूत करने के लिए स्कीम चलाई जा रही है। हिमाचल प्रदेश के द्वारा हर घर पाठशाला जो है ये स्कीम चलाई जा रही है, ऑनलाइन स्कीम है जिसे विशेष आवश्यकता वाले यानी स्पेशल नीड चिल्ड्रन है ताकि उन तक एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जा सके। मध्य प्रदेश के अंदर डीजी लैब जो है ये चलाई जा रही है, जिसके अंदर क्या है कि पचास हज़ार से अधिक व्हाट्सएप ग्रुप हैं, वहाँ पर जो है वो इन जो भी ऑनलाइन मतलब कि जो एजुकेशन रिलेटेड सामग्री है, कंटेंट है, वो वहाँ पर प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। केरल के द्वारा अक्षर विषम अक्षर वृक्षम जो है वो पहल की जा रही है। तो बहुत सारी स्कीम जो है वो भारत के अलग अलग राज्यों में चलाई जा रही हैं। आगे की राह क्या हो सकता है, देखिए डिजिटल डिवाइड को दूर करना, ऑनलाइन लर्निंग के विस्तार के लिए भारत में मौजूदा डिजिटल डिवाइड को दूर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ओडिशा सरकार ने अभी हाल ही में फाइव टी पहल, फाइव टी का मतलब पांच बार टी, पहले टी का मतलब transparency, team work, technology, timeline, leading transformation होगा। ये काफ़ी बढ़िया स्कीम है यहाँ पर जो ओडिशा सरकार के द्वारा चलाई गई है। फिर इंक्लूसिव एजुकेशन पॉलिसी जो है, देखिए महामारी के दौरान समावेशी शिक्षा नीतियों की आवश्यकता को वैश्विक स्तर पर चिन्हित किया गया है। मतलब कि जैसे हमने देखा है कि pandemic आया है और इस वक्त हमें ऑनलाइन सेक्टर की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है, हमने ये भी देखा है। अभी हाल ही में मैं एक साथ ही साथ ये बात भी जोड़ना चाहूँगा कि ऑनलाइन सेक्टर में जैसे बूम आया था, लेकिन अब जैसे pandemic खत्म हो गया है तो जैसे बच्चों का अब ऑफलाइन सेक्टर की तरफ भी बढ़ना हुआ है। आप फॉर एग्जांपल Kota के अंदर देखिए 2019 के कंपैरिजन में अब कहा जा रहा है 2022 में लगभग तीन लाख बच्चों का यहाँ पर आना होगा, जो काफ़ी बड़ा एक आंकड़ा है। इतना अभी तक उम्मीद भी नहीं की गई थी, इतना ज़्यादा आंकड़ा है, यानी कि इतने सारे बच्चे जो है पहुंचने वाले हैं। तो यहाँ पर ऑफलाइन की तरफ भी अब चीज़ें बढ़ रही हैं। अब ऑफलाइन में बढ़ रही हैं तो साथ ही साथ अब कहा जा रहा है कि एक हाइब्रिड सिस्टम भी जो है वो यहाँ पर अप्रोच करनी चाहिए। काफ़ी सारी कंपनी जो है, मैं अगर मैं बात करूँ कि अनअकैडमी हो गई या फिर Physics Wallah हो गया, आप देखते हैं ये ऑनलाइन सेक्टर हो गए। अब कैसे जो है ऑनलाइन सेक्टर जो है हाइब्रिड सिस्टम की तरफ बढ़ रहे हैं। हाइब्रिड का मतलब होता है कि ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों का फोकस किया जाएगा। अब यहाँ पर what is told is what is sold. Edtech कंपनियां जो है अभी देखिए अब और क्या क्या कर सकते हैं। देखिए ये एडटेक कंपनियां जैसे भ्रामक विज्ञापनों, एक मिसलीडिंग जो जैसे वो काम कर रही हैं, एडवर्टाइजमेंट निकाल रही हैं, तो यहाँ पर इनकी ट्रांसपेरेंसी के ऊपर बल देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिसके अंदर इनमें जैसे भ्रष्टाचार करने की आ, किया जा रहा है तो उस पर निगरानी और जो जिसने इसकी शिकायत की है उस शिकायत को तुरंत से तुरंत उसका निपटारा किया जाए, इन सब चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंफ्रा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी हम यूज़ कर सकते हैं। अभी हाल ही में आईआईटी खड़गपुर ने नेशनल आईआईटी रिसोर्स प्लेटफॉर्म ये डेवलप करने के लिए अमेज़न वेब सर्विस के साथ हाथ मिलाया है, जिससे क्या होगा कि आने वाले टाइम में बेहतर टीचिंग और लर्निंग के लिए आंखों की गति, जो मोशन है और अन्य जो मूवमेंट है, मानदंड है, उनकी निगरानी जैसे तंत्रों का उपयोग करेगा। यानी काफ़ी ज़्यादा आने वाले टाइम में ऑब्वियसली एडटेक को बढ़ावा मिलने वाला है। अब निष्कर्ष क्या निकालें, देखिए यह तथ्य है कि ऑनलाइन शिक्षा छात्रों और शिक्षकों दोनों के लिए कई नई संभावना खोलेंगी। फॉर एग्जांपल की पीडब्ल्यू, Physics Wallah, बायजू, अनअकैडमी, यहाँ पर अलग अलग टीचर्स अवेलेबल हैं, यहाँ पर स्टूडेंट्स बहुत संख्या में पहुँच रहे हैं। भाई जिनको एक ऑब्वियसली ऑफलाइन के अंदर मैंने जैसे देखा है कि काफ़ी सारे बच्चे, जैसे मैं पढ़ाता हूँ ऑफलाइन के ऊपर, ऑफलाइन में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। अब काफ़ी सारे बच्चे कहेंगे ऑनलाइन अच्छा है, ऑफलाइन अच्छा है। देखिए मुझे जहाँ तक लगता है ना, ऑफलाइन में ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, लेकिन ऑनलाइन ये उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है कि भाई कोई बच्चा पहुंच नहीं पा रहा है स्कूल तक, या फिर कहें कि वो अपने काम के साथ साथ अपनी पढ़ाई पे फोकस नहीं कर पा रहा है, तो ऑनलाइन उनके लिए काफ़ी है। ये आपकी अपनी सहूलियत के लिए है, आप किसको प्रेफर करते हो। लेकिन स्टार्टिंग में जो बच्चा है उसको स्कूल में जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि स्कूल के अंदर जो होलिस्टिक डेवलपमेंट होती है बच्चे की वो ऑफलाइन के थ्रू हो सकती है। टीम वर्क, स्पोर्ट्समैनशिप, ये सारी चीज़ें जो है वो कैसे आएंगी, वो ऑफलाइन के थ्रू आएंगी। सोशल एक्टिविटीज़ होंगी उसकी ऑफलाइन के थ्रू होंगी, लेकिन वो ऑनलाइन के थ्रू नहीं हो सकती। ऑनलाइन जो है मैंने जैसे कहा कि काम करने वाले या फिर जाएं कि वो पहुंच नहीं सकता, तो उनके लिए ऑनलाइन सेक्टर जो है वो काफ़ी अच्छा है, जिसमें इन सब ने, या कहें कि पीडब्ल्यू, बायजू, अनअकैडमी, इन सब ने ऑनलाइन सेक्टर में काफ़ी बढ़िया काम किया है। लेकिन अभी आप देखिए जैसे ऑनलाइन के बाद अब ऑफलाइन में बच्चे जैसे बढ़ रहे हैं, pandemic के बाद ऑब्वियसली अब ऑफलाइन में काफ़ी ज़्यादा बच्चे जा रहे हैं। अब यहाँ पर इन्होंने भी अनअकैडमी और Physics Wallah ने Kota के अंदर कैसे अपने सेंटर ओपन कर लिए हैं, अनअकैडमी कैसे यहाँ पर जब भी मैंने जो एक न्यूज़ पढ़ी एलन से बहुत ज़्यादा टीचर्स, लगभग चालीस टीचर इन्होंने अपनी तरफ हायर कर लिए हैं। तो ये एक प्रैक्टिस यहाँ पर चल रही है। ऑब्वियसली टीचर्स का इसमें फ़ायदा है, अब वो अलग बात है कि स्टूडेंट्स का इससे कितना फ़ायदा होने वाला है, ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो बेशक वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों और अपने परिवारजनों के साथ। Thank you for watching.